गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you. आप सभी लोग कैसे हो? हम समझ रहे हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं physical property of haloalkane. किसके बारे में? Physical property of haloalkane. इससे पहले हमारा जो part one, part two, part three का वीडियो आया था हेलो एल्केन का, उसको आप देख लेंगे। उनका जो लिंक है चैनल के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे। और जो हम पढ़ाने जा रहे हैं इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक है, उस पर आप टेलीग्राम्स को ज्वाइन करके इसका आप पीडीएफ वहां से डाउनलोड कर देंगे। तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ एल्केन। तो देखिए, फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ अल्केन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी टॉपिक है। यहाँ से एक नंबर के क्वेश्चंस हर साल आते हैं और हर सेट में एक नंबर का क्वेश्चन रहता है। तो क्या है physical property of haloalkane, discuss करते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी चाहे हेलो एल्केन का हो, चाहे अल्कोहल का हो और चाहे किसी भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस का या ऑर्गेनिक कंपाउंड का है, तो उसका लिए उसके लिए जो हम एक सेट तैयार करते हैं उसको आप एक बार याद कर लेंगे। उसके बाद जो है थोड़ा-थोड़ा उसमें जो है डिफरेंस करना पड़ता है, थोड़ा-थोड़ा बदलाव होता है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं होता है। तो जो फिजिकल प्रॉपर्टी लिखने का तरीका है, जो पहला होता है उसको हम बोलते हैं फिजिकल स्टेट। क्या बोलते हैं? फिजिकल स्टेट। फिजिकल स्टेट यानी कि जो भी हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड है वह किस फिजिकल स्टेट में पाया जाता है, यानी सॉलिड में पाया जाता है, लिक्विड में पाया जाता है या गैस में पाया जाता है, उसको बोलते हैं हम फिजिकल स्टेट। यानी कि सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है। इसके अलावा जो भी आपकी स्टेट ऑफ मैटर है इसका जो है डिस्कशन यहाँ पर नहीं है, वो जो है ठीक। इसके अब देखिए physical state of haloalkanes की बात करें तो physical state of haloalkane, तो फिजिकल स्टेट क्या है हम आपको बता दें कि जो आपका C H three C L है और सी एच थ्री आई है, C H three B R है, यानी जो एक कार्बन वाले जो आपके मेंबर हैं, चाहे वो सी एच थ्री एफ हो, क्या है सी एच थ्री एफ है, एक कार्बन वाले मेंबर और एक हेलोजन वाले मेंबर सब के सब क्या है गैसियस स्टेट में होते हैं। किस स्टेट में होते हैं? गैसियस स्टेट में होते हैं। और साथ ही साथ आपका जो है C L two F two, इसको बोलते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये भी हमारा क्या होता है गैस होता है। क्या होता है? गैस होता है। इसके बाद जो हायर मेंबर होते हैं, क्या होते हैं? हायर मेंबर होते हैं, वो क्या होते हैं? लिक्विड होते हैं। इसके बाद जो हायर मेंबर होते हैं वो क्या होते हैं? लिक्विड होते हैं और उसके बाद सॉलिड होते हैं। जैसे जैसे मॉलिक्यूलर मास इंक्रीज कर जाता है वैसे वैसे इनकी जो है Density भी इंक्रीज होती है। गैस से क्या होते हैं? लिक्विड होते हैं, लिक्विड से सॉलिड हो जाते हैं फिजिकल स्टेट। उसके बाद फिजिकल स्टेट के बाद इनका जो डिस्कशन होता है कलर, क्या होता है इनका कलर कैसा होता है, क्या होता है कलर। अगर हम बात कलर की करें तो हमारा जो हेलो एल्केन होता है कलरलेस होता है। कैसा होता है? कलरलेस होता है।
कलरलेस। क्या होता है? कलरलेस। जो हमारा हेलो एल्केन होता है क्या होता है? कलरलेस होता है। लेकिन अगर हम बात करें जो है, इसमें जो है ब्रोमाइड और आयोडाइड की, क्या अगर हम बात करें ब्रोमाइड और आयोडाइड की, जो हमारे पास अगर ब्रोमाइड है या फिर क्या है आयोडाइड है, तो ब्रोमाइड और आयोडाइड को अगर हम क्या करेंगे एयर के प्रेजेंस में, हवा के प्रेजेंस में इसको हम क्या करेंगे खुला छोड़ देंगे। क्या कर देंगे? हवा के प्रेजेंस में इसको खुला छोड़ देंगे तो ये क्या करता है कलर अटेन कर लेता है। क्या कर लेता है? कलर अटेन कर लेता है, यानी कुछ रंग अपने अंदर ले लेता है जब इसको हम क्या कर देते हैं खुला छोड़ देते हैं। लेकिन अगर इसको हमने क्या किया है बंद रखा है और ये जो है एयर के कांटेक्ट में नहीं आ रहा है, हवा के संपर्क में नहीं आ रहा है, तो ये भी क्या रहेगा कलरलेस रहेगा। ठीक है, फिजिकल स्टेट पहला पॉइंट होता है, उसके बाद कलर होता है, तीसरा होता है आर्डर, यानी कि महक कैसी है, क्या है ऑर्डर कैसी है। देखिए ध्यान से समझिए ऑर्डर क्या होता है। ऑर्डर मतलब एक प्रकार से स्मेल होता है। क्या होता है? स्मेल होता है। स्मेल कैसी है? और ये हमारा जो है स्वीट स्मेल होती है। क्या होती है? Sweet smell. क्या? स्वीट स्मेल। क्या होती है? Sweet smell. ये मीठी गंध होती है, इसको हम बोलते हैं स्वीट स्मेल। हमारा जो हेलो एल्केन होता है वो किसमें होता है? स्वीट स्मेल में होता है। उसके बाद हम बात करें कलर आर्डर, आर्डर के बाद अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो है Melting Point की, क्या Melting Point या Boiling Point, ठीक, एमपी या बीपी की बात करते हैं, Melting Point Boiling Point. देखिए ऑर्गेनिक सब्सटेंस या ऑर्गेनिक कंपाउंड, चाहे हमारे पास जो है हेलो एल्केन हो, अल्कोहल हो, ईथर हो, एल्डिहाइड हो, कीटोन हो, कार्बोक्सिलिक एसिड, कुछ भी हो, अगर मॉलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है तो Melting Point और Boiling Point दोनों क्या करेंगे, बढ़ेंगे। क्या अगर मॉलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है, मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का, तो उसका Melting Point और Boiling Point भी क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट को आप सारे कंपाउंड के लिए रखेंगे। क्या इफ मॉलिक्यूलर मास, क्या if molecular mass increases, increases the Melting Point and क्या the Melting Point MP and क्या आपके बीपी आल्सो इंक्रीजेज, इंक्रीजेज। जो Melting Point और Boiling Point होता है ये भी क्या करता है, इंक्रीज करता है। लेकिन यहाँ से इतना इजी नहीं पूछा जाता है। इस साल 2024 के एग्जाम में क्या है, 2024 Cbse क्या Cbse के एग्जाम में पूछा गया था कि Melting Point का आर्डर क्या होगा, क्या होगा Melting Point का आर्डर क्या होगा। अगर आइसोमेरिक फॉर्म है, क्या है आइसोमेरिक, यानी कि सब आइसोमर है, तो आइसोमर में जैसे जैसे ब्रांचिंग इंक्रीज करती है, क्या होती है, ब्रांचिंग इंक्रीज करती है, वैसे Melting Point और Boiling Point क्या करते हैं, डिक्रीज कर जाते हैं। तो क्वेश्चंस 2024 में आया था C H three, C H two, C H two और C H two B R. ये डायरेक्ट Ncert का क्वेश्चन है। इसका कंपेरिजन किसके साथ किया गया था? ये देखो आपका क्या है, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है, चार कार्बन होगा तो क्या हो जाएगा, ब्यूट। क्या हो जाएगा, ब्यूट। एन, और उसके पहले लगेगा वन ब्रोमो। क्या लगेगा, वन ब्रोमो। तो हम समझ रहे हैं कि आपको जो है आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर आ गया है। अगर आपको नहीं आया है तो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की वीडियो आप देख लेंगे, आप तीनों पार्ट देख लेंगे, नहीं देखे तो। उसके बाद हम, हम करेंगे यहाँ पर ब्रांचिंग करेंगे। क्या करेंगे, ब्रांचिंग करेंगे। तो ब्रांचिंग करेंगे तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, यहाँ पर जैसे C H three, number of carbon तो सेम रहेंगे। पहले देखो दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, ठीक, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन। अब देखो एक दो तीन, यहाँ पर एक जगह हम क्या, क्या लगा दे रहे हैं, बी आर लगा दे रहे हैं। क्या लगा दे रहे हैं, बी आर लगा दे रहे हैं। अब जैसे जैसे हम क्या करेंगे, ब्रांचिंग इंक्रीज करेंगे। क्या करेंगे, ब्रांचिंग को इंक्रीज करेंगे तो वैसे वैसे क्या हो जाएगा, ए थ्री और एक कार्बन हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, और यहाँ पर सी एच, और यहाँ पर हम कर दें सी एच थ्री। तो ये देखिए इसमें एक ब्रांचिंग हो गई है और ये देखो क्या है, यहाँ पर ब्रांच निकल गई है, एक दो तीन, एक ब्रांच हो गया। और इसको हम और तरीके से लिख सकते हैं, जैसे हम क्या कर दें, सी एच थ्री, यहाँ पर सी हो जाएगा और यहाँ पर हम क्या कर दें, बी आर और C H three, C H three. यहाँ पर ध्यान दो, ये क्या है, ब्रांचिंग हो गई। और जैसे जैसे क्या हो रहा है, ब्रांचिंग बढ़ रही है, वैसे वैसे जो है Melting Point और Boiling Point घटता है। तो इसका जो है Melting Point Boiling Point ज़्यादा होगा, इसका कम होगा, इसका सबसे कम होगा। क्या होगा, सबसे कम होगा। तो जैसे जैसे आपके जो है ब्रांचिंग बढ़ते हैं वैसे वैसे Melting Point और Boiling Point घटते हैं। इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो हमारा क्या है, Density का है। क्या है, Density का है। तो Density के बारे में हम बात करेंगे कि इनका Density कैसे इंक्रीज करता है, जो है इंक्रीज करता है। तो अब देखो, चाहे हम Density की बात करें, चाहे एम पी वी पी की बात करें, देखो जो पांचवा पॉइंट है Density का, Density का, तो ध्यान दो, जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जो भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, जब मॉलिक्यूलर मास इंक्रीज करता है तो इनकी Density भी क्या करती है, इंक्रीज करती है। क्या करती है, इनकी Density भी इंक्रीज करती है। ठीक, देखिए, as the molecular weight increases या as the molecular mass increases, molecular mass increases, increases, the density also, the density also increases, इसके बाद इसमें जो पूछा जाता है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि क्या ये जो है वाटर से हैवी है या वाटर से क्या है लाइटर है, यानी कि जल से भारी है या जल से क्या है हल्का है। तो जो गैस मेंबर है क्या है गैस मेंबर है, इनको छोड़ देंगे। क्या अगर गैस मेंबर को हम छोड़ देंगे तो जो बाकी इसके लिक्विड है क्या है इसके लिक्विड है ये क्या होंगे, ये जो इसके जो लिक्विड होते हैं हेलो एल्केन के वह हैवियर देन वाटर होते हैं। क्या होते हैं, हैवियर देन वाटर। इसके जो होते हैं लिक्विड होते हैं वो जल से क्या होते हैं भारी होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सॉल्युबिलिटी की। देखो गैस है वही वो क्या होता है वाटर से हल्का होता है। इसके बाद इसके जो लिक्विड होते हैं हेलो एल्केन के वो जल से क्या होते हैं भारी होते हैं। उसके बाद छठवें पॉइंट की हम बात करेंगे सॉल्युबिलिटी की। क्या सॉल्युबिलिटी की। सॉल्युबिलिटी से पहले आपको जानना होगा कि जो आपके ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, ऑर्गेनिक सॉल्यूट होते हैं वह ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व होते हैं। जो इनऑर्गेनिक सॉल्यूट होते हैं वह इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व होते हैं। क्या जो ऑर्गेनिक सॉल्यूट होते हैं वे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व होते हैं, जो इनऑर्गेनिक सॉल्यूट होते हैं वह इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व होते हैं। आपको पता है जो हेलो एल्केन है क्या है, जो हमारा हेलो अल्केन है वह एक जो है वह एक तरह का ऑर्गेनिक कंपाउंड है। क्या है, वह एक तरह का ऑर्गेनिक कंपाउंड है। तो वह ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस यानी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में अच्छा डिसॉल्व होगा। जैसे हमारे पास ईथर है, क्या है ईथर है, हमारे पास क्या है बेंजीन है, क्या है बेंजीन है, क्या है बेंजीन है, हमारे पास क्या है एल्कोहल है, क्या है एल्कोहल है। तो आपको पता है जो ऑर्गेनिक सॉल्यूट है, मान लो अगर डिसॉल्व किया और सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं तो जो ऑर्गेनिक सॉल्यूट है वह ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में क्या करेंगे अच्छा डिसॉल्व होंगे। अगर हम बात करें इसके जो है वाटर में सॉल्युबिलिटी की, तो haloalkane are haloalkane are slightly soluble in water. क्या haloalkanes, haloalkanes are slightly, कहीं कहीं लिखा रहता है स्लाइटली सॉल्युबल, कहीं कहीं लिखा रहता है स्पायरिंगली सॉल्युबल। क्या रखा रहता है sparingly, sparingly soluble in water, Sparingly soluble in water, यानी कि ये जल में अल्प विलेय होता है। क्या है? यह जल में अल्प विलेय होता है। और आपको पता है एच टू ओ एक इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है। क्या है? एच एन इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है। तो आपको पता है अगर इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है और ऑर्गेनिक सॉल्यूट है तो इसको डिसॉल्व होने की संभावना क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये क्या होता है, स्पायरिंगली सॉल्युबल होता है, हल्का डिसॉल्व होता है, लेकिन ये जो है आपके ऑर्गेनिक जो है सॉल्वेंट में अच्छा खासा डिसॉल्व हो जाएगा, जैसे ईथर है, बेंजीन है, एल्कोहल है। तो यहाँ से जो है एक नंबर का क्वेश्चन हर सेट में बनता है, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ जरूर पूछा जाता है। तो इसको आप इतना पढ़ लेंगे तो यहाँ से आपका एक नंबर का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो दोस्तों में। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। और इसका पीडीएफ पाने के लिए आप जो है चैनल के डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक है, उसको वहां से ज्वाइन करेंगे और इसका पीडीएफ आपको वहां से मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड करेंगे। आज के लिए इतना है, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम केमिकल प्रॉपर्टी को स्टार्ट करते हैं। तो बने रहिए लगातार जो है कंटिन्यूस। थोड़ा सा जो है थर्ड के बाद फोर्थ आने में जो है देरी हो गई कुछ प्राकृतिक कारणों से, आगे की वीडियो जो है जल्द से जल्द प्रोवाइड होती रहेगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।